Hello everyone, you are welcome to best notes tutorial. और आज हम बात करने वाले हैं मध्यकालीन भारतीय इतिहास की। और मध्यकालीन भारतीय इतिहास से पहले अभी तक हम एंशिएंट जितनी भी चीज़ें हैं उन्हें कर चुके हैं। तो होपफुली आप लोग उसमें आप लोगों ने बहुत अच्छे से याद कर रहे होंगे और उसका जो सेल्फ टेस्ट मेथड मैंने बताया है उसमें कर रहे होंगे। अब उसे आप रिवीजन मोड में डाल दीजिए। उसके रिवीजन के लिए आपको 10 से सिर्फ 15 मिनट की ही ज़रूरत है। ऑलराइट, अगर आप उसे बहुत स्पीड में रिवीजन आपको ज़रूर करते रहना है, छोड़नी कोई चीज़ नहीं है। अब हम मध्यकाल कालीन भारतीय इतिहास में जो आपका सल्तनत काल है उसको कंप्लीट करने वाले हैं। तो सबसे पहले हम इसमें देखेंगे कि जो उनके शासक थे और दिल्ली सल्तनत को हम लोग एक शॉर्टकट जो बनाए हुए हैं मैंने तरीके से, उस तरीके से करेंगे। जैसे यहाँ पे हमारी इमारतें आ गई और फिर उसके बाद आप लोगों को ये पूरा जो सल्तनत काल है वो पूरा माइंड मैप से मैं आप लोगों को बताऊंगा, क्योंकि माइंड मैप से क्या है, हर चीज़ को हमें अलग तरीके से करना है। पिछला वाला मैंने आप लोगों को अलग मेथड से करवाया था जो पिछला है एंशिएंट, और ये जो है मध्यकाल में आपको अलग अलग तरीके से करवाने की कोशिश कर रहा हूँ। माइंड मैप से आप लोगों को बिल्कुल चेंज हो जाएगा मेथड किसी चीज़ को याद करने का, तो आप लोगों को बहुत फ़ायदा होने वाला है इस पूरी पीडीएफ से। आप लोगों को कहीं कोई मैटर ढूंढने की ज़रूरत नहीं है, जितने इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं सारे आपको माइंड मैप से ही मैं करवाऊँगा। तो आप लोगों को क्या करना है कि ये जो 6 से 7 आपको पेजेस मिलेंगे, इन पेजेस को आप लोगों को बहुत जल्दी आप रिवीजन कर सकते हैं इन सारी चीज़ों से। तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास। तो सबसे तो सबसे पहले जान लेते हैं कि दिल्ली सल्तनत के जो वंश थे वो कौन-कौन से आए थे। तो सबसे पहले गुलाम वंश था, खिलजी, तुगलक, सैयद, लोदी और मुगल। ये आप लोगों ने पहले भी काफ़ी बार देखा होगा ये शॉर्टकट फार्मूला। तो आप लोगों का शॉर्टकट फार्मूला है गुड़ खा तसले में, ठीक है, गुड़ खा तसले में। तो आप लोगों को इसी तरह से याद करना है, इसलिए गुड़ से आपका गुलाम वंश हो जाएगा, खा से खिलजी हो जाएगा, तू से तुगलक हो जाएगा, तसले में, ठीक है। आ, तो ये हो जाएगा आपका सैयद वंश, लोदी वंश और मुगल वंश। तो इसमें जो सबसे लंबा जो है आपका गुलाम वंश के काफ़ी सारे शासक रहे हैं, तो उनको याद करने की ट्रिक मैं आप लोगों को बता देता हूँ। बाकी हम माइंड मैप से आप लोगों को चीज़ें समझ में आने लग जाएंगी। तो हम, हम यहाँ से शुरू करते हैं। कुत्ता करता आराम, ठीक है। हम किसी को कहते हैं ना कि कुत्ता आराम कर रहा है, किसी भी इंसान को कई बार तो दोस्तों में भाई बहन इस तरह से हम बोल देते हैं कि कुत्ता आराम कर रहा है, तो इसी वाली फीलिंग में आपको बोलना है, ठीक है। कुत्ता आराम कर रहा है इतना रुई रजाई में, ठीक है, रुई की रजाई में भी कर सकते हो आप इसे, ठीक है, रुई की रजाई में। और बाहर आलम नहाने गया कैसे और क्यों, ठीक है। तो ये एक आपको डायलॉग टाइप में बोलना है कि कुत्ता आराम कर रहा, आराम इतना रुई रजाई में, और बाहर आलम नहाने गया, फिर ये क्वेश्चन पूछेंगे कैसे और क्यों।
तो कुत्ता से हो जाएगा आप लोगों का कुतुबुद्दीन ऐबक, ये आपका 1206। तो आपको zero six ten ten eleven इस तरह से, eleven thirty six thirty six thirty six forty इस तरह से याद रखना, forty forty two forty two forty six, ठीक है। तो इनमें कुछ बातें ऐसी होती थी कि ये ज़्यादा काफ़ी कम ही शासन करते थे जो भी राजा रहता था, क्योंकि हमेशा ज़्यादातर यही देखने को मिलता था कि जो ऊपर है वो नीचे वाला हमेशा रेडी रहता था कि कब इसको हटाया जाए और कब मैं बनूँ। इसी तरह का चलता रहा, या किसी की डेथ हो जाती थी युद्ध में तो कम ही समय रह पाते थे। आप लोग यहाँ पे देखेंगे, देखो सिक्स टू ये टेन रहा, ये टेन इलेवन हो गया, इलेवन से थर्टी सिक्स हो गया, और थर्टी सिक्स में ही आपके दो चेंज हो गए, रजिया जो बनी थी। तो शुरुआत से देखते हैं, कुत्ता से आपका कुतुबुद्दीन ऐबक, आराम से आराम शाह, ई से आपका इल्तुतमिश, रुई रुकनुद्दीन, रजाई रजिया सुल्ताना, बाहर बहराम शाह, आलम अलाउद्दीन मसूद, नहाने तो ना से आपका आ जाएगा नासरुद्दीन, ठीक है, नहाने नासरुद्दीन, गया गयासुद्दीन बलबन, कैसे कैकुबाद और क्यों से क्यूमर्स। तो ये काफ़ी लास्ट में ये वैसे पूछे नहीं जाते, आपके जो इम्पोर्टेंट है इसमें बलबन हो गया आपका, और रजिया सुल्ताना हो गई, इल्तुतमिश हो गया, कुतुबुद्दीन ऐबक। वैसे रजिया सुल्ताना से भी ज़्यादा पूछा नहीं जाता, लेकिन आपका कुतुबुद्दीन ऐबक, इल्तुतमिश और गयासुद्दीन बलबन, इनसे काफ़ी क्वेश्चंस बनते हैं। तो चलिए ये आप लोग प्रैक्टिस करेंगे, आगे बढ़ते हैं। दिल्ली सल्तनत के जितने राजा जो वंश हैं वो आप लोगों को याद हो जाएंगे। अब आती हैं दिल्ली सल्तनत की इमारतें। तो इमारतें मैंने इसलिए अलग से रखी हैं क्योंकि इनसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, लेकिन अब मैं आप लोगों के बाद में इसे बताऊंगा। पहले चलते हैं हम अब स्टोरी कहाँ से शुरू होती है, मुग़लों की या मुस्लिम जो आक्रमण होते हैं वो कहाँ से शुरू हुए थे। तो सबसे पहले बात आती है पैगम्बर मोहम्मद की। तो पैगंबर मोहम्मद, जो पैगंबर मोहम्मद का जन्म हुआ था वो 570 ईस्वी में हुआ था और 632 ईस्वी में इनकी मृत्यु हो गई थी मक्का सऊदी अरब में। तो इसीलिए आप लोग समझ गए होंगे कि मक्का मदीना क्यों इम्पोर्टेंट है या वहाँ क्यों जाते हैं। तो ये क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। तो पैगंबर मोहम्मद 570, तो यहाँ पे आप लोगों को एक रीजनिंग टाइप दिखाई दे रही होगी 5 एंड 7, ठीक है। तो 5 7 और यहाँ पे आप लोगों को मिलेगा 6 3 2, तो 6 3 2, तो यहाँ से आप लोग देखिए टू थ्री जा कितना होता है, 6 होता है। तो इस तरह से कुछ रीजनिंग बना के रख दीजिए अपने माइंड में कि आ, आप लोगों को ये सारी चीज़ें याद रहें, ठीक है। तो चलिए अब आगे यहाँ से शुरू होता है जो इम्पोर्टेंट है। ये ये छोटा सा मैंने इसलिए बीच में डाला है कि कभी कभी पूछा जा सकता है, UKPSC में पूछा जा सकता है। तो अब चलिए यहाँ से शुरू होता है। सबसे पहले कौन आया था, ठीक है। तो सबसे पहले आया था कासिम। कासिम था कौन? ये इराक के जो हाकिम थे या हाकिम कहें या राजा कहें उस टाइम पे, ठीक है, उस टाइम वो था अल हज्जाज, और अल हज्जाज का ही वो भतीजा भी था और दामाद भी था। कौन? कासिम।
कासिम ने जो पहला आक्रमण किया था वो किया था 711 में, और 711 में इसे आपको ऐसे पिक्चराइजेशन ही करना है, ठीक है। ज़्यादातर चीज़ें आपको ध्यान रखनी है कि अगर आप आंखें बंद करके, मैं कहूँ कि आंखें बंद कर दें हम और इन चीज़ों को हटा दें यहाँ से, तो देखिए आपको इस तरह से पूरा मैंने यहाँ पे हटा दिया है। तो आप लोगों को करना क्या है कि इसके पीछे आप लोगों को बताना है कि यहाँ पे कौन-कौन सी चीज़ें थी, ठीक है। तो आप लोगों को पता होनी चाहिए कि यहाँ पर जो है 711 लिखा हुआ था, पहला आक्रमण था। यहाँ पे इसके पीछे क्या लिखा हुआ है मैंने, ठीक है, इसके पीछे भाई और भतीजा लिखा हुआ मैंने। यहाँ पे एक नाम लिखा हुआ था मैंने, ठीक है, इराक का अल हज्जाज। तो अल हज्जाज आप लोगों को इस तरह से याद होना चाहिए। यहाँ अल हिजाज या अल हज्जाज जो भी याद रखना है आपका मैच हो जाना चाहिए। ऐसे आपको पूरे पीडीएफ में यही करना है। ऑलराइट, आप एक ऐसा भी कर सकते हैं इसको प्रैक्टिस करने के लिए कि आप ऐसे एक ब्लैंक पेज ले लीजिए। ब्लैंक पेज में क्या कीजिए कि यहाँ पे कुछ एक एक राउंड ऐसा बना लीजिए, यहाँ पे आप काशिम कर लीजिए, ठीक है, यहाँ से आप पॉइंट बनाइए, ये ब्लैंक रखिए इन सारी चीज़ों को, इस तरह से आप लोगों को इन्हें ब्लैंक रखना है, ठीक है। और ब्लैंक रख के आप लोगों को याद होना चाहिए कि ये सारी चीज़ें क्या हैं। तो जो कासिम था वो कासिम क्या था, यहाँ पे आप लोगों को दिखेगा कि ये जो है आपका ऊपर तो 711 में उसने प्रथम आक्रमण किया था, ऐसा हमने लिखा था। और ऐसी जो लाइन मैंने बनाई है उस लाइन के अंदर मैंने क्या लिखा है कि वो भतीजा और दामाद था, ठीक है। किसका? वो था अल हिजाज का। उस टाइम कितने साल का था वो? 17 साल का था। और किसके साथ आया था वो? उबैदुल्लाह भी उसके साथ साथ में आया था, ठीक है। तो आप लोग ध्यान रख सकते हैं, जैसे आप खेलते हुए भी आप लोगों ने गढ़वाली में देखा होगा कि जैसे हम बोलते हैं ना अल्लाह दुल्लाह, इस तरह से हम बोलते हैं। तो यहाँ पे आप लोगों को क्या करना है कि ये दुल्लाह मतलब दूसरा आया था, ठीक है। तो इस तरह से कासिम के साथ में नीचे लिखा है 712, सात सौ, सात सौ ग्यारह में वो आया था और 712 में उसने सिंध पर विजय प्राप्त कर ली थी। सिंध कौन सा था? पाकिस्तान का क्षेत्र है, आप लोगों को ध्यान रखना है। पाकिस्तान हो गया, ऊपर अफगानिस्तान हो गया, ठीक है। तो ये नीचे वाला ये सिंध का क्षेत्र था। आ कहाँ रहे हैं? अरब से आ रहे हैं, अरब इराक से आ रहे हों, ठीक है, डायरेक्ट। तो पिक्चर आप वर्ल्ड का मैप जो मैंने दिया है आप लोगों को, उसमें भी आप लोग देख सकते हैं कि कहाँ से कहाँ तक वो लोग आए हैं, ठीक है। थोड़ा सा इंटरेस्टिंग बात ये भी है कि इतनी दूर से आते थे ये लोग, लेकिन उसके बाद भी यहाँ पर वो लोग जीत गए। उसका कुछ पर्टिकुलर रीज़न थे, उन रीजन्स पे नहीं जाएंगे क्योंकि हमें आ, सिर्फ फैक्ट्स याद रखने हैं। तो उसके बाद सिंध पर विजय किस ग्रंथ में ये बात हमें मिलती है? ग्रंथ चचनामा में ये बात हमें मिलती है। तो अगर मैं यहाँ पर सारी चीज़ों को फिर से एक बार फिर से हटा देता हूँ, यहाँ पे मैंने चचनामा ग्रंथ है, सिंध पर उसने विजय की थी, कब की थी? 712 में, 711 हो गया, यहाँ पे भाई भतीजा हो गया, अल हिजाज हो गया, ठीक है। तो आप लोगों को मैंने बताना है, आपको पूछ बता पूछना है मुझे कि यहाँ पे कौन-कौन से आ रहे हैं, कितनी साल की आयु में वो वहाँ पर आया था। तो अब चलिए अब देखते हैं कि यहाँ पे क्या है आप लोगों का अल हिजाज है, ठीक है। यहाँ पे क्या है उसका भाई भतीजा और दामाद है, यहाँ पे कुछ दिख रहा है आप लोगों को। तो आप लोग बस इस तरह से आप राउंड राउंड बना दीजिए और उस पर प्रैक्टिस करना शुरू कर दीजिए। बहुत अच्छे से आप लोगों को याद होगा और बहुत जल्दी आपका रिवीजन हो जाएगा बुक के बजाय।
तो यहाँ पे आपका आ गया सेवन इलेवन में उसने क्या किया था, मैं इसी तरह से इसलिए बोलता हूँ जैसे सेवन हंड्रेड इलेवन बोला जाएगा या सेवन वन वन, इस तरह से बोलेंगे तो आपको ज़्यादा दिनों तक डेट्स याद रहेंगी। यहाँ पे आ गया सेवन ट्वेल्व, सेवन ट्वेल्व में उसने कहाँ जीता था, सिंध जीता था। और ये बात किस में लिखी है, ग्रंथ चचनामा में लिखी है। आप किसी भी सीक्वेंस से, कोई आपका कोई सीक्वेंस, पहले सीक्वेंस में याद रखिए, फिर सीक्वेंस को तोड़ दीजिए, फिर आप लोगों को पता चलेगा कि हाँ आप लोग खुद को चैलेंज कर रहे हैं। जैसे यहाँ पे आप क्या है, आपका अल हिजाज हो गया, यहाँ पे आप लोगों का भाई भतीजा हो गया, यहाँ पे आपका आ गया सात सौ ग्यारह, सात सौ ग्यारह के बाद आ गया सात सौ बारह, सात सौ बारह के बाद सात सौ बारह में यहाँ पे सिंध की विजय की थी। भी ग्रंथ चचनामा में ये बात लिखी है। यहाँ पे मैंने आप लोगों को बताया था कि ये हो गया आपका अल्लाह और ये हो गया आपका दुल्ला, ठीक है। तो यहाँ पे उबैदुल्ला है, अल्लाह दुल्ला जो है वो गढ़वाली में बोलते हैं, और गढ़वाली में फर्स्ट और सेकंड को, ठीक है। तो अगर आप लोगों ने को याद हो गढ़वाली में तो आप लोगों को याद रहेगा कि यहाँ पे दुल्ला था, ठीक है। दुल्ला मीन्स दूसरा, ठीक है। तो इस तरह से आगे चलते हैं। अब अब आगे हमारा आता है इसके बाद महमूद गजनवी। जो महमूद गजनवी आया था वो अपने साथ एक इतिहासकार को भी लेके आया था, वो था आपका उतबी, ओके। और उसके उसने एक के साथ विद्याधर के साथ में उसका युद्ध भी हुआ था महमूद गजनवी, और सबसे पहले वो विद्याधर से ही हारा था। उसके बाद एक दूसरा था वो आया था उतबी। देखो इसके साथ में दो आए थे, एक आया था उतबी और एक आया था अलबरूनी। यहाँ पर भी आप लोगों को अब मुझे बार बार वो बताने की जरूरत नहीं कि आपको करना क्या है। आप लोगों को क्या करना है, कुछ चीज़ों को आ, वो कर लीजिए। इस तरह से आप स्क्रीन रिकॉर्डर भी रख सकते हैं अपने पास में प्रैक्टिस करने के लिए कि आप इनको हटा दीजिए, ठीक है, और देखिए कि क्या आपको ये याद है या नहीं है। किसके साथ युद्ध हुआ था, युद्ध विद्याधर के साथ में युद्ध हुआ था, हारा था। महमूद गजनवी जो है वो उतबी को अपने साथ आया था, ये इतिहासकार था। और ये क्योंकि क्वेश्चन पूछा जाता है कि उतबी कौन था, ठीक है, तो वो एक इतिहासकार था। और अलबरूनी से क्वेश्चन क्या आएगा, अलबरूनी से क्वेश्चन आएगा कि उसने किस चीज़ का अध्ययन किया था, ठीक है, महाभारत, महा महाभारत, रामायण, पुराण या अन्य ग्रंथ। तो उसने पुराण पढ़े थे, अलबरूनी ने क्या पढ़े थे, पुराण पढ़े थे। और जो महमूद गजनवी है, महमूद गजनवी में संस्कृत में चांदी के सिक्के भी उसने करवाए थे, ठीक है। संस्कृत में उसके जो चांदी का सिक्का था उसके अंदर वो संस्कृत में आ, लिखा करता था, ठीक है, महमूद गजनवी। उसके बाद चलिए अब आगे चलते हैं, और जो आक्रमण हुए थे उसके बाद आया था गौरी। नेक्स्ट आपको याद रखना है गौरी। गौरी को सबसे पहले किसने हराया था, भीम सेकंड ने हराया था, भीम सेकंड ने। इसने मुल्तान पर पहला जो है मुल्तान पर आक्रमण किया था। इसे थोड़ा जूम कर लेता हूँ यहाँ से। तो यहाँ पे आप लोगों का है गौरी, और गौरी का जो प्रथम आक्रमण हुआ था वो ग्यारह सौ पचहत्तर में हुआ था, मीन्स इलेवन सेवेंटी फाइव में उसका हुआ था। और ये आप लोग देख सकते हैं कि ये लगभग एक ही, अभी एक ही टाइम चल रहा है, ठीक है, मतलब उसी के बाद चलता जा रहा है। सेवन इलेवन हो गया, सेवन ट्वेल्व हो गया। अब उसके बाद हम इलेवन में आके सीधे बात बात करते हैं। जो आ, कासिम था, कासिम की जो मृत्यु हुई थी वो बीस साल में ही हो गई थी। ये आप लोगों को याद रखना है, कासिम की जो मृत्यु हुई थी वो बीस साल में ही हो गई थी।
तो इसके बाद आपका गौरी का है इलेवन ट्वेल्व में, ये था आपका तराइन का द्वितीय विश्व युद्ध, ठीक है। तराइन का जो द्वितीय विश्व युद्ध है वो इसलिए इम्पोर्टेंट माना जाता है, अगर आप किसी भी बुक में देखेंगे तो इलेवन नाइन्टी टू से स्टार्ट किया होता है हिस्ट्री का जो भी देखेंगे आप, ठीक है। तो और पहला दिया रहता है तराइन का द्वितीय विश्व युद्ध, अगर आप किसी भी बुक में देखेंगे तो। अब इसमें क्या है, इसलिए किया जाता है क्योंकि ये वो पॉइंट है जहाँ से मुस्लिम जो शक्ति थी उसकी शुरुआत हुई थी इंडिया में। वो किसके द्वारा हुई थी? मोहम्मद गौरी की। इसमें एक क्वेश्चन आता है, क्वेश्चन देखिए आप लोगों को ध्यान से रख, ध्यान ये चीज़ देनी है कि जो देवी लक्ष्मी का चित्र था वो सिक्कों पर कौन लगाया करता था, वो था मोहम्मद गौरी। और ऊपर जो था आप लोगों का महमूद गजनवी, वो क्या किया करता था, चांदी के सिक्कों पर संस्कृत में कुछ ना कुछ लिखवाया करता था। अपने अपने शौक थे सबके। उसके बाद चलिए आगे चलते हैं। इलेवन नाइन्टी फोर में, यहाँ पे नाइन्टी टू हो गया, नाइन्टी फोर हो गया, सेवेंटी फाइव हो गया, ठीक है। और क्योंकि इलेवन है ये कॉमन है आप लोगों का, तो आपको ध्यान रखना कि जो गौरी से रिलेटेड चीज़ें हैं वो हैं seven five nine two nine four. तो अगर आपको गौरी को नंबर फ़ोन नंबर का फ़ोन करना है, अगर आप गौरी को फ़ोन नंबर करना है तो आपको यही नंबर डायल करना है। तो आप लोग इस तरह से लिख सकते हैं कि गौरी और seven five nine two nine four, ठीक है। तो यहाँ पे आपका सेवेंटी फाइव में उसने प्रथम आक्रमण जो किया था वो मुल्तान पे किया था, और उसके बाद उसने नाइन्टी टू जो है वो तराइन का है, और नाइन्टी फोर में उसने कन्नौज पर किया था। याद करिए ये है आपका कन्नौज पे। कन्नौज में जो चंदावर, चंदावर का जो युद्ध हुआ था उसमें जयचंद हार गया था। उसके बाद सीधे जो गौरी, अब गौरी ने क्या किया कि गौरी यहाँ से निकल लिया, चला गया, वो यहाँ रुका नहीं, उसे अपना घर पसंद था तो वो चल चला गया। अब वहाँ यहाँ पर उसने कुतुबुद्दीन ऐबक को छोड़ दिया, उसने कहा कुतुबुद्दीन ऐबक तू यहाँ पे देखेगा। अब कुतुबुद्दीन ऐबक के बारे में आगे हमने ये सारी चीज़ें ऊपर देख ली हैं, उसने मुस्लिम शक्ति की यहाँ पे शुरुआत करी दी है। अब यहाँ से क्या हो रहा है कि कुतुबुद्दीन ऐबक, इसको कुरान ख्वां भी बोला जाता है। कुरान ख्वां इसलिए बोला जाता है क्योंकि इसको पूरी कुरान आ, याद थी। उसने जो कुतुबुद्दीन ऐबक को जगह दी थी, ध्यान दीजिए, उसने दी थी उसको हांसी में ना इलेवन नाइन्टी वन में। ध्यान दीजिए अभी इलेवन नाइन्टी टू तक तो गौरी यहीं था, नाइन्टी फोर तक भी यहीं था। नाइन्टी फोर में क्योंकि उसने चंदावर की लड़ाई लड़ी थी, उसके बाद वो चला गया। अब उसने नाइन्टी टू से ट्वेल्व जीरो सिक्स तक जो है कुतुबुद्दीन ऐबक यहाँ पे रहा पूरा, और इलेवन, इलेवन नाइन्टी वन में उसने उसे किस कहाँ दिया था, झांसी में दिया था, ठीक है। और उसे शासक भी बनाया था इधर कोहराम और समाना में आ, कुछ उसने युद्ध भी लड़े थे। तो इसके साथ ही अब आता है आपका, इसीलिए जो हम कहें कि सल्तनत काल की शुरुआत हमने अभी की थी, शॉर्टकट में ऊपर पढ़ा भी था, तो कुतुबुद्दीन ऐबक से हम पढ़ते हैं।
और गुड़खा तसले में गुलाम वंश, क्योंकि कुतुबुद्दीन ऐबक क्या था, गुलाम था। अब किसने उसे पहले गुलाम रखा हुआ था, वो था आपका अजीज कुकी। पूछा जाता है कि अजीज मतलब जो कुतुबुद्दीन ऐबक था वो पहले किसका गुलाम था, तो उसे अजीज कुकी था। और जो आ, ये कुतुबुद्दीन ऐबक है वो ऐबक नामक जनजाति से आता था, ठीक है, तुर्क जनजाति से आता था और बाद में उसे गौरी ने खरीद दिया। तो ध्यान दीजिए अजीज कुकी था, अजीज कुकी ने कुतुबुद्दीन ऐबक को अपने पास एज अ स्लेव रखा था, मीन्स गुलाम की तरह रखा था। फिर गौरी ने उसे खरीद लिया, ठीक है। और जो ऐबक था वो क्या हो गया था, वो तुर्क जनजाति से आता था, बहुत अच्छा योद्धा था, इसलिए उसको गौरी ने आगे बढ़ा दिया। अब इसके बाद जो 1208 में पूछा जाता है कि जो जैसे पहले क्या होता था कि जो स्लेव होते थे, दास होते थे, उनको एक पत्र के तहत अपने पास गुलाम रखा जा सकता था। तो जो गयासुद्दीन महमूद था उससे उसने मुक्ति पत्र भी प्राप्त कर लिया था, मीन्स वो बाद में गुलाम नहीं रहा। और अगर हम बात करें कि कुतुबुद्दीन ऐबक के बारे में, तो ये क्वेश्चन आता है कि दिल्ली का जो पहला तुर्क शासक था, मैंने अभी बताया ना आप लोगों को, ये तुर्क जनजाति से आता था ऐबक, तो कुतुबुद्दीन ऐबक से आप लोगों को याद रहेगा कि ऐबक क्या था, एक तुर्क जनजाति था। तो जो तुर्क शासक था माना जाता है वो भी किसको माना जाता है, कुतुबुद्दीन ऐबक को माना। आख बख्श, और ये प्रथम आपका क्या था, दास भी था, जो गुलाम वंश जहाँ से शुरू होता है, ठीक है। तो आप लोगों को इतनी चीज़ें यहाँ पे साथ में याद हो गई होंगी। और 1210 में इसकी मृत्यु हो जाती है। अब हम आगे जाके देखेंगे तो 1210 में उसकी मृत्यु हुई कैसे पूछा जाता है, तो वो चौगौन खेलते हुए हुई थी। उसने अपनी जो राजधानी बनाई थी वो लाहौर हुई थी और गुलाम वंश की शुरुआत इसने ही की थी। और गुलाम वंश जो माना जाता है वो 1206 से 10 तक माना जाता है, मीन्स 1206 से 10 तक। तो 06 आप लोगों को याद रखना है, जीरो सिक्स टू टेन। अब आती है बात इल्तुतमिश। तो इल्तुतमिश किसके अंडर में था पहले, कुतुबुद्दीन ऐबक के। अब यहाँ से इल्तुतमिश से कौन कौन से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। इल्तुतमिश जो है उसने सबसे पहले, ध्यान दीजिए, मैंने आप लोगों को ऊपर एक चीज़ बताया था कि जो कुतुबुद्दीन ऐबक था उसे दिल्ली का पहला तुर्क शासक माना जाता है। लेकिन अगर बात आती है कि पहला सुल्तान कौन था, यहाँ पे बहुत कंफ्यूजन हो जाता है, क्योंकि हमें याद रहता है कि कुतुबुद्दीन ऐबक पहला था तो इसलिए हम सीधे कुतुबुद्दीन ऐबक को चूज़ कर लेते हैं। तो ध्यान देना है कि जो फर्स्ट सुल्तान था वो कौन था, इल्तुतमिश था, ठीक है।
इल्तुतमिश सुल्तान था पहला, ये बात बहुत ध्यान से सुन लीजिए। अब इसका रीज़न क्या था? उसका रीज़न ये था कि जो खलीफा हुआ करते हैं इनमें, आ, वो खलीफा से उसने खिलात, एक पत्र होता है, पत्र या हम कहें परमिशन होता है, ठीक है, उस खलीफा से पत्र उसने लिया था, इसलिए उसे क्या है प्रथम सुल्तान माना गया था। जो ऐबक था उसने ये पत्र प्राप्त नहीं किया था, इसलिए उसको उपाधि जो मिली थी वो मिली थी सुल्तान ए आजम की, ठीक है। यहाँ पे भी लिखा है मैंने सुल्तान ए आजम। उसने उसके अब कुछ काम हैं, जैसे कि इक्तेदारी प्रथा उसने चलाई, और साथ ही साथ जो अब आपको इक्तेदारी याद रखना है, इल्तुतमिश ने ही चलाई थी, ठीक है, इक्तेदारी इल्तुतमिश, यहाँ पे इक्तेदारी इल्तुतमिश। उसके टाइम में जो थे टंका, जो चांदी का सिक्का हुआ करता था उसको टंका बोला करते थे, और जो तांबे का होता था वो जीतल हुआ करता था। तो तांबे से आपको जीत तो त आ रहा है यहाँ पे, तो इसलिए आप लोगों को ये याद रखना है। अब चांदी में देखिए ऊपर भी यहाँ पे टंका लिखा हुआ है, ठीक है, चांदी लिखा हुआ है। अब जैसे टंका से आप कंफ्यूज हो गए कि आ, किस उससे है, टंका चांदी का है या सोने का है, तो हम लिखेंगे, देखिए हमने लिखा यहाँ पे सोना, ठीक है, आगे लिख दिया हमने चांदी, ठीक है। तो आप लोगों को याद रखना है ये वाला कि ये चांदी का है, क्योंकि तांबा से आप लोगों को याद रहेगा कि तांबा से तो आप लोगों का जो तांबा है वो क्या होगा, उसमें कहीं जो रिलेट करना है आपको वो है आपका जीतल। एक चीज़ मैंने आप लोगों को पहले बताई है, शॉर्टकट जो भी होता है वो सिर्फ माइंड में चीज़ों को इस्टेब्लिश करने के लिए होता है कि हम उन चीज़ों को जल्दी से रिपीट रिपीट कर पाएँ, लेकिन फाइनली हमें सारी चीज़ों की अंडरस्टैंडिंग और वो चीज़ें खुद से याद हो जानी चाहिए। शॉर्टकट पे बहुत ज़्यादा हमें आ, उसी पे नहीं टिका रहना है, ऐसा ना हो कि हमारे पास 400 पेज शॉर्टकट ही याद करने के लिए हो गए। ओके, तो सारी चीज़ों को याद कीजिए, फिर रिवीजन मोड में डालने के लिए वो चीज़ें होती हैं, चीज़ें और हज़ार बार चीज़ें प्रैक्टिस करनी होती है। उसके बाद आती है कि बात आती है शुद्ध अरबी के सिक्के सबसे पहले किसने किए थे, वो इल्तुतमिश ने, ठीक। तो उसके बाद और ये कब से कब तक रहा, 1210 से 1236 तक रहा। इसने तुर्कान चहलगामी भी बनाया था। तुर्कान चहलगामी ये 40 आ, लोगों को घोड़ों पे बिठा के चलाने का होता था, मीन्स उसके जो हम कह सकते हैं नाइट होते थे या उसके जो भी सूबेदार वगैरह होते थे उनको चालीस घोड़ों के ग्रुप में चलाता था। तो ये था आपका तुर्कान ए चहलगामी। अब आप लोगों को फिर से वही करना है हर बार प्रैक्टिस करने के लिए, जैसे इल्तुतमिश के लिए बना लीजिए कि इल्तुतमिश का ये हो गया आपका नीचे, यहाँ पे उसने खलीफा से पत्र लिया था, इसलिए क्योंकि उसे खिलात उसे कहा जाता है, खलीफा से जो पत्र मिलता है, और वो इसलिए वो फर्स्ट सुल्तान बन गया और उसकी उपाधि क्या थी, सुल्तान आजम हो गई, ठीक है। और सिक्कों पर उसने टकसाल का नाम भी छपवाना शुरू कर दिया था। मीन्स कौन सा टकसाल मीन्स होता है जहाँ से सिक्के क्या होते हैं, बनते हैं, तो उसने सभी का नाम छपवाना शुरू कर दिया था। और ऐबक ओवर गौरी के साथ वो खोकर विद्रोह में गया था, 1205 से 1206 की बात है।
अब बात आती है बलबन की। तो ऊपर आप लोगों ने देखा कि जो कुतुबुद्दीन ऐबक है उसके बाद इल्तुतमिश आ गया, ठीक है। लेकिन जो बलबन और इल्तुतमिश है उसके बीच में आपके दो तीन और हमने देखे थे, उस शॉर्टकट में आपने ऊपर देख लिए हैं। तो अब हम जो इम्पोर्टेंट है उसे करेंगे, और ये है आपका बलबन, ठीक है। बलबन को भी आप लोगों को इसी तरह से प्रैक्टिस करना है। जो बलबन है, बलबन ने खुद का क्या कर दिया था, जिल्ले इलाही माना था उसने आपको, खुद को क्या कहा था, जिल्ले इलाही। इसने तुर्कान ए चहलगामी जो कि इल्तुतमिश से शुरू की थी उसे उसने बंद कर दिया था। ध्यान दीजिए, यहाँ से आप लोग इसे कनेक्शन बना के रख सकते हैं कि ऊपर से आप देखेंगे कि ये था आपका तुर्कान ए चहलगामी, शुरुआत की थी, और तुर्कान ए चहलगामी यहाँ पे भी है। तो इसने इसको शुरू किया था इल्तुतमिश ने, और इसने बलबन ने क्या कर दिया था, बंद कर दिया था उसे, ठीक है। बलबन बंद कर दिया था, ठीक है। तो इसलिए उसे वो पसंद नहीं आई, उसने कहा इसे बंद कर दो। और जो बलबन है उसको गयासुद्दीन बलबन के नाम से भी जाना जाता है, आप लोगों को ध्यान रखना है, गयासुद्दीन बलबन। जो शॉर्टकट है उसमें गया से ही मैंने आप लोगों को याद करवाया था इसे, तो गया, तो गयासुद्दीन बलबन। इसने एक त्यौहार था नौरोज़ त्यौहार, नौरोज़ त्यौहार, नौरोज़ त्यौहार भी जो था वो बलबन ने शुरू करवाया था। तो ये जो आप लोगों को इस तरह से जो माइंड मैप दिखाई दे रहे हैं, ये आप लोगों को बिल्कुल आंखों के सामने, अगर आप आंखें बंद करेंगे तो आप लोगों को ये पता होना चाहिए। ये 1266 में इसको गद्दी मिली थी, मीन्स ये वहाँ पर सुल्तान बना था, राइट। तो जिल्ले इलाही, इसके बारे में आप लोगों को इतनी चीज़ें याद रखनी है। एक बहुत इंपॉर्टेंट है कि सिजदा और पाबोस जो है वो किसने शुरू करवाया था। तो सिजदा और पाबोस में पैर को चूमने का जो एक ट्रेडिशन इसने बनाया था कि राजा के जो होंगे वो पैर चूमे जाएंगे। तो सिजदा और पाबोस की जो शुरुआत, सबसे ज़्यादा यही क्वेश्चन बलबन से पूछा जाता है कि सिजदा और पाबोस किसने शुरू किया था, तो बलबन ने। नौरोज़ किसने शुरू किया था, बलबन ने। जिला जिले इलाही यूजुअली नहीं पूछा जाता है, लेकिन आप लोगों को ये याद रखना है क्योंकि इससे रिलेटेड क्वेश्चन है। बलबन का जो मकबरा है वो कौन सी जगह पर है, वो आप लोगों का दिल्ली में है। अब बलबन के बाद अगर हम आगे चलें तो ये आता है आपका खिलजी, और खिलजी के आप लोग देख रहे हैं कि बहुत सारे काम होंगे। तो खिलजी जो आया था इसके बाद में, खिलजी ने आ, हम इसकी जो शुरुआत करते हैं, इस इम्पोर्टेंट जो है वो है आपका जफ़र खां। पूछा जाता है कि जफ़र खां कौन, किसका सेनापति था, वो था आपका खिलजी का, ठीक है। और जो इसकी मृत्यु हुई थी जफ़र खां की, वो मंगोलों से युद्ध करते हुए हुई थी। जो खिलजी था उसने खुद को शरीयत से स्वतंत्र रखा था। शरीयत जो होते हैं वो मुस्लिम कुछ कानून होते हैं, उनसे उन्होंने क्या, इसने खिलजी ने खुद को अलग रखा था। इसलिए उस, ध्यान दीजिए, कुछ चीज़ें आप लोगों को अपने आप ही समझ में आ जाएंगी। जो खिलजी था उसने खुद को एक तो किससे अलग रखा है, शरीयत से अलग रखा है, मीन्स मुस्लिम जो लॉ थे उनसे अलग रख दिया है। तो इसी वजह से वो धार्मिक स्वतंत्रता को भी मानता था या लोगों को उसने धार्मिक स्वतंत्रता दी। तीसरी बात आप लोगों को याद रखना है, क्योंकि खिलजी किससे, खलीफा से उसने इजाज़त ही नहीं ली थी, ठीक है। जैसे ऊपर आप लोगों ने देखा कि इल्तुतमिश को फर्स्ट सुल्तान क्यों माना जाता है, क्योंकि उसने वहाँ से पत्र लिया था। खिलजी ने खुद को ही क्या मान लिया, सुप्रीम मान लिया, और उसने खलीफा से कोई इजाज़त नहीं ली, इसीलिए वो शरीयत से क्या था, स्वतंत्र था। और क्योंकि वो शरीयत से स्वतंत्र था तो इसलिए वो धार्मिक स्वतंत्रता उसने आ, कायम रखी। अब इसके बाद आता है अगला फैक्ट कि जो सेना को सबसे पहले सैलरी दी थी वो किसने दी थी, ये मीन्स सैलरी बेस्ड जो सेना होती थी वो किसने रखनी शुरू की, वो खिलजी ही था। उसके बाद उसने आगे अगर बात करें कि क्या बनाया तो अलाई दरवाज़ा, अलाई दरवाज़ा मीन्स जो खिलजी थे उसको क्या था, मलाई बहुत पसंद थी, अलाई दरवाज़ा, ठीक है। तो अलाई दरवाज़ा आप लोगों को मलाई से याद रहेगा कि जैसे जब भी आप किचन में देखें या दूध पिएं तो मलाई, तो मलाई किसको पसंद है, वो पसंद है खिलजी को। तो आप लोगों को ये भी याद रखना है कि इसका पूरा नाम जो है वो अलाउद्दीन खिलजी था, ठीक है, अलाउद्दीन खिलजी था। तो अलाई दरवाज़ा, अलाउद्दीन अलाई दरवाज़ा, ठीक है, इस तरह से भी आप लोग याद रख सकते हैं। उसके बाद ये है कि उसने एक था मलिक काफूर, मलिक काफूर को उसने हज़ार दीनार में ख़रीदा था उस टाइम पे, इसलिए मलिक काफूर को हज़ार दिनारी कहा जाता है। तो क्वेश्चन बनता है कि जो हज़ार दिनारी है वो किसको कहा जाता है, तो वो कहा जाता है आपको मलिक काफूर को। इसने एक कर भी लगाया था, उसका नाम था खराज। खराज कर जो होता था वो जो भी उपज होगी किसी की, जो भी आ, खेत में जितना भी होगा वो उसका फिफ्टी परसेंट तक उसका कर देना पड़ता था किसको, खिलजी को, ठीक है। और इसी वजह से ये क्या कर पाता था, अपनी सेना को सैलरी भी देना शुरू कर सकता था। और घोड़े दागने की इसने प्रथा शुरू की थी। घोड़े दागने का मतलब ये होता था कि घोड़ों पे एक मार्क बना दिया जाता था जिससे कि पता चलता था कि ये खिलजी का ही घोड़ा है, मीन्स खिलजी के सेना का ही घोड़ा है। इसे खिलजी का एक और नाम बोला जाता है, वो है आपका सिकंदर द्वितीय सानी। सिकंदर द्वितीय इसको बोला जाता है, सिकंदर द्वितीय सानी इसने कहा था। एक था उसने दीवान ए मुक्त खराज बनाया था। तो देखिए खराज खराज खिलजी, खराज मुक्त खराज खराज खिलजी, ठीक है। तो यहाँ से आप लोगों को याद रहेगा। और ये क्या था, एक तरह का लगान हुआ करता था, लगान देना पड़ता था। इसका एक जो सेनापति था या सूबेदार आप इसे बोल सकते हैं, मलिक काफूर। मलिक काफूर जिसे हज़ार दिनारी कहा जाता था, उसने उसे देवगिरी भेजा था और रामचंद्र देव से उसका युद्ध हुआ था।
देवगिरी में। उसके अलावा जो खिलजी की जो स्टोरीज़ हैं उसमें राणा रतन सिंह और जो है राणा रतन सिंह की जो वाइफ थी वो थी आपकी पद्मावती। ये कहाँ से रिलेट रिलेशन था इनका? चित्तौड़ से था। बस आप लोगों को इतना ही याद रखना है। इसके अलावा इन्होंने कुछ और कर लगाए थे, जो एक था उनमें से घरी घरी कर या गृह कर, गृह कर या घरी। तो घरी से आप लोगों को घर से याद रखना है, घर या झोपड़ी कुछ भी होगा। अगर आपको खिलजी के उसमें होते आप लोग तो चाहे आप झोपड़ी बनाते उसका भी आप लोगों को कर देना पड़ता था। एक और कर था उसका नाम था चराई कर। चराई कर किसको देना पड़ता था? दुधारू पशु कर। अगर आपकी जो गाय भैंस है अगर वो क्या कर रही हैं, दूध दे रही हैं, तो क्या होगा, आपको भी कर देना पड़ेगा। तो आप थोड़ा सा इमेजिनेशन कीजिए, ठीक है, थोड़ा सा इमेजिनेशन कर लेते हैं कि आप हैं, आप खिलजी के क्या हैं, खिलजी आप लोगों का क्या है, राजा है, मान लिया आप लोगों का, ठीक है, राजा है। तो आपको कौन कौन से टैक्स देने पड़ेंगे, ठीक है। घर पे आपका कर है, आपकी उपज पे भी कर है, ठीक है, और उसके अलावा आपका क्या है, आपको लगान भी देना है चीज़ों का, और घर पे कर है और चराई पर, चराई पर भी कर है। इस तरह से आप लोगों को याद रखना है। तो खिलजी का सारी चीज़ें हम लोग कर चुके हैं। इसने एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं कि प्रथम बार इसने मूल्य नियंत्रण, मूल्य नियंत्रण मीन्स जो कॉस्ट प्राइस होती है उन चीज़ों के लिए इसने नियंत्रण करने की कोशिश की थी, और सार्वजनिक वितरण प्रणाली शुरुआत की थी। जो बाजार सिस्टम जो शुरुआत हुई थी वो खिलजी के टाइम से ही शुरू हुआ था। तो इसने बहुत सारे काम किए हैं। आप लोग इसे ऐसे ही मोबाइल में ओपन करके चीज़ों को क्या कर लीजिए कि मार्क कर लीजिए या हटा दीजिए इस तरह से, और फिर आप लोग प्रैक्टिस करना शुरू कर दीजिए, ठीक है। और जिस तरह से मैंने आप लोगों को बताया है कि जैसे ये हो गया मुक्त खराज, मुक्त खराज और खिलजी, ठीक है, क्योंकि यहाँ से मैंने स्टोरी बताई थी क्योंकि इसने खुद को शरीयत से दूर रखा था, इसलिए खलीफा से इसने इजाज़त नहीं ली, या आप ये बोल सकते हैं खलीफा से इजाज़त नहीं ली तो ये शरीयत से मुक्त हो गया। अब ये मुक्त है तो ये धार्मिक स्वतंत्रता देता था, ठीक है। तो चलते हैं अब आगे। इसके बाद आया आपका खिलजी के बाद हम याद करेंगे मोहम्मद बिन तुगलक, ठीक है। मोहम्मद बिन तुगलक के बारे में ये भी कहा जाता था कि वो एक बहुत विद्वान इंसान था, लेकिन जितने भी उसने डिसीजन लिए वो सारे क्या होते थे, गलत ही साबित होते थे, तो इसलिए इसको पागल शासक भी कहा जाता है। तो इन्होंने काम जो किए थे उनके बारे में देख लेते हैं कि सबसे पहले यहाँ पे मैंने आप लोगों में पांच जो मुख्य काम थे वो कौन-कौन से इन्होंने किए थे।
पांच, पहले इसने दोआब में वृद्धि कर दी थी। दूसरा, देवगिरी राजधानी बना ली थी। देवगिरी किसका नाम है? दौलताबाद, ठीक है। देवगिरी का नाम क्या कर दिया था? दौलताबाद। इन्होंने हिंदुस्तान के जितने नाम थे उन्होंने इनको चेंज करते हुए चले थे, उसी टाइम से ये जो है चल रहे थे। तो देवगिरी का नाम क्या हो गया था? दौलताबाद। और जो कुतुबुद्दीन ऐबक था वो इसको कुतुब कुतुबाबाद बोलता था। देवगिरी का नाम क्या रख दिया था? कुतुबाबाद। तो पूछा जाएगा कि ऐबक जो था, कुतुबुद्दीन ऐबक था, वो देवगिरी कुतुबाबाद किसका नाम था? तो वो देवगिरी का था, ठीक है, या दौलताबाद आंसर में हो सकता है। इन्होंने सांकेतिक मुद्रा का भी प्रचलन बढ़ाया था, मीन्स एक तरह से जो ओरिजिनल जो करेंसी है उसे हटा के सांकेतिक मुद्रा का की कोशिश की थी। उसके बाद खुरासान पर इसने आक्रमण किया था जगह पर, और कराचिल अभियान भी इसके ही दौर में था। तो पूछा जाता है कराचिल अभियान किसका था? तो आप लोगों का है मोहम्मद बिन तुगलक। तो तुगलक वंश की बात कर रहे हैं हम अभी। तो तुगलक वंश में जितने भी आए हैं उनमें जो इम्पोर्टेंट है पहला वो है आप लोगों का मोहम्मद बिन तुगलक। तो मोहम्मद बिन तुगलक के टाइम पे एक जो यात्री था वो भी आया था, उसका नाम था आपका इब्न बतूता। इब्न बतूता आप लोगों को याद रखना है कहाँ से आया था, ये आया था आपका मोरक्को से। और मोरक्को को अगर पुराना नाम होता है तो मूरदेश बोला जाता है। तो पूछा जा सकता है मूरदेश या मोरक्को, कोई भी चीज़ आ जा सकता है। मोहम्मद बिन तुगलक ने इस इब्न बतूता को चीन भी भेजा था, और इब्न बतूता की एक बुक है रेहला, उस टाइम पे उसने लिखी थी। तो ये आप लोगों को इम्पोर्टेंट, यहाँ पर मैं इसे फिर से वो कर लेता हूँ, हाइड कर लेता हूँ, आप लोगों को बताना है, ठीक है। और इसको छोट छोटा सा एक टेस्ट टाइप आप मान सकते हैं। तो आप लोगों को यहाँ पे बताना, सोचना है कि यहाँ पर क्या चीज़ है। यहाँ पे है रेहला बुक, राइट। यहाँ पे कौन सा देश था, इन दोनों का नाम कौन सा देश है? तो यहाँ पे आपका मूर देश, और मूर देश का जो दूसरा नाम था वो क्या था आपका? मोरक्को था, ठीक है। और था क्या नाम क्या था उस यात्री का? उसका नाम था आपका इब्न बतूता। और उसने जो मोहम्मद बिन तुगलक है उसने कहाँ भेजा था उसको? उसने भेजा था उसे चीन। जो मोहम्मद बिन तुगलक था, जैसे मैंने कहा कि उसको काफ़ी नॉलेज भी था, या यहाँ जब इंडिया में आए थे तो या यहीं पर वो लोग रहे थे जो, तो उन्होंने काफ़ी स्टडी भी की थी। तो गणित का बहुत शौक़ था उसको, खगोल शास्त्र का था, या आयुर्विज्ञान का या आयुर्वेद का नॉलेज उसको था। उसके अलावा उसने क्या किया था, एक अमीर ए कोही या दीवाने कोही, ध्यान दीजिए अमीर ए कोही और दीवाने कोही दोनों एक ही चीज़ हैं, ठीक है। उसने कृषक विभाग की स्थापना की थी। आपका जो कृषक विभाग होगा उसको आप कहेंगे अमीर ए कोही या दीवाने कोही। तो किचन में जो है आप लोगों का, उसमें जो बॉक्स होगा आप लोगों का आटे या दाल चावल का, वहाँ पे आप लिख सकते हैं अमीर ए कोही, ठीक है, अमीर कोही आप लोगों को याद हो जाएगा कि ठीक है यहाँ से हम खाना खाते हैं तो कृषि विभाग से रिलेटेड होगा। उसके अलावा इसने एक फसल चक्र भी बनाने की कोशिश की, मीन्स सभी लोगों को ये कहा कि आ, खेतों में एक ही जैसी चीज़ नहीं बोई जाएगी, कभी कोई चीज़ कभी कोई चीज़। तो फसल चक्र से क्या होता है, एक जो भूमि होती है, जो लैंड होता है, वो उपजाऊ बना रहता है। तुगलक वंश की बात करें कि जो तुगलक वंश था, मैंने इस तरह से इसे बनाया है यहाँ पर, तुगलक वंश गाजी मलिक या गयासुद्दीन तुगलक ने इसे फाउंड किया था, ध्यान दीजिए, ठीक है। और ये जो था ये फाउंडर तुगलक वंश का, उसने खिलजी, वो खिलजी का क्या था, सेनाध्यक्ष था। ऊपर हम खिलजी पढ़ रहे थे तो खिलजी का सेनाध्यक्ष था। और जो सोने के सिक्के थे उन्हें दीनार कहा जाता था। ध्यान दीजिए क्या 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 कहा जाता था, सोने के सिक्कों को दीनार कहा जाता था तुगलक वंश में। जो आपका मोहम्मद बिन तुगलक है, उसने बदायूनी ने जब वो मरा था, मरा कब था, वो था थर्टीन फिफ्टी वन में वो मरा था। तो बदायूनी जो लेखक था उसने कहा था कि राजा प्रजा दोनों मुक्त हुई, मीन्स राजा से प्रजा परेशान थी और प्रजा से राजा परेशान था उस टाइम पे। तो जो जब उसकी मृत्यु हुई थी वो बदायूनी ने एक लाइन लिखी थी, राजा प्रजा मुक्त हुई। तो आ, ये क्वेश्चन आता है कि राजा प्रजा मुक्त हुई ये किसके लिए लिखा गया था, तो वो था आपका मोहम्मद बिन तुगलक। एक था आपका तागी विद्रोह। तागी विद्रोह में जब वो वापस आ रहा था, मीन्स इसलिए इम्पोर्टेंट हो जाता है तागी विद्रोह क्योंकि जब वो वापस आ रहा था वहाँ से उस तागी विद्रोह जीतने के बाद, तो वो बीमार हो गया और उसी टाइम पे उसकी मृत्यु हो गई। और जो सबसे अधिक शासन करने वाला है वो भी तुगलक वंश ही है। ये ध्यान रखिए कि सबसे अधिक शासन किसने किया, वो तुगलक वंश ने किया था थर्टीन ट्वेंटी से आप लोगों का फोर्टीन फोर्टीन तक, बिल पूरे कितने थे, सेवेंटी फोर ईयर्स इन्होंने किए थे। चलिए अब उसके बाद चलते हैं, तुगलक हमने कर लिया है, आगे देखते हैं। उसके बाद आता है फिरोज तुगलक, जो तुगलक में ही है। तो आप लोगों को फिरोज तुगलक से अगर आप एक थोड़ा सा इसको ध्यान रखेंगे फिरोज तुगलक में कि इन्होंने बहुत सारे, आप लोग देख रहे होंगे, बहुत सारे इन्होंने काफ़ी काम किए थे और जो एडमिनिस्ट्रेशन से रिलेटेड चीज़ें हैं वो बहुत सारी बनाई हैं। जो हमें कोई भी अगर ये देखें हम कि कोई नई चीज़ बनाई है तो वो फिरोज़ तुगलक ने बनाई है। ऊपर आप लोग देखेंगे तुगलक, जो आपका मोहम्मद तुगलक है, एक है आपका कृषक विभाग, ठीक है। तो हमने कृषक विभाग जो है वो एक ऐसा लग रहा है कि एग्रीकल्चर जो हम कहें, ठीक है, तो एग्रीकल्चर के लिए जो विभाग बनाया था वो मोहम्मद बिन तुगलक ने बनाया था। उसके अलावा अगर कोई विभाग आता है तो आप लोग देखिए कि वो यहीं पर आप लोगों को देखने को मिलेगा। जिसने बहुत सारी चीज़ें बनाई थी, जैसे अनुवाद विभाग बना दिया था इसने, मीन्स ट्रांसलेशन, ओके, ट्रांसलेशन करवाया इसने। रोजगार दफ्तर बनाया था, जो ऑफिस बनाए हुए हैं इन्होंने। तो एक तो हो गया अनुवाद, ट्रांसलेशन से रोजगार, एम्प्लॉयमेंट ऑफिस भी बनाया था इन, इन लोगों ने, और फिर इसने जो था वो लोक निर्माण विभाग भी बनाया था। पीडब्ल्यूडी, अगर आप यहाँ पे इसको इस तरह से भी लिख सकते हैं पीडब्ल्यूडी, तो ये सारी चीज़ें आप लोगों को लग रहा होगा कि जैसे एम्प्लॉयमेंट का हो गया, ठीक है, यहाँ पे ट्रांसलेशन का हो गया, तो ये सारी चीज़ें लगभग आप लोगों को आज भी देखने को मिलती हैं। तो रोज़गार दफ्तर जो बनाया था वो फिरोज़ तुगलक ने ही बनाया था। पीडब्ल्यूडी जो पब्लिक वर्किंग वर्क्स सेक्शन उसने बनाया था, डिपार्टमेंट उसने बनाया था। उसके बाद उसने एक दीवान खैरात भी बनाया था, वहाँ पे वो दान दक्षिणा दिया करता था, मीन्स किसी को अगर उसे डोनेशन वगैरह देनी है तो दीवान ए खैरात उसने बनाया था। खैरात बोलते हैं ना, हम बोलते हैं यार खैरात जैसा बांट रहा है, तो खैरात जो होती है वो दान दक्षिणा को ही बोला जाता है। दारुल शफा भी उसने बनाया था। दारुल शफा फ्री हॉस्पिटल, मीन्स कहीं पर अगर किसी कोई बीमार हो गया तो फ्री में वो फिरोज़ तुगलक के पास जा सकता है, ठीक है। उसके बाद आ जाते हैं आगे, उसने टोपरा और मेरठ के स्तंभ वो उखाड़ के दिल्ली ले आया था। कौन से? टोपरा और मेरठ के जो स्तंभ उसने उसे ठीक लगे होंगे तो वहाँ पर लेके आ गया। हक ए शर्ब भी उसने बनाया था, हक ए शर्ब, तो हक ए शर्ब में आ जाता है आप लोगों का सिंचाई कर, इसको सिंचाई कर कहेंगे कि इस टाइम पे उसने इरिगेशन टैक्स भी उसने बना दिया था। उसने ब्राह्मणों पर जजिया कर लगा दिया था। जजिया कर क्या होता था? जजिया कर, ध्यान दीजिए, ठीक है, जजिया कर जो है वो आपका धार्मिक कर होता है, तो ये आप लोगों को ध्यान रखना है कि जजिया क्या होंगे, आपका धार्मिक कर में आता है, तो उसने ब्राह्मणों पर लगा दिया था। फिरोज़ तुगलक ने नहरों का जाल बिछाया था, तो जब नहरों का जाल बिछाया था तो इसलिए उसने सोचा कि चलो इनसे अब कर भी लिया जाए, मीन्स टैक्स भी लिया जाए, तो उसको हक शर्प कहा जाता है। दीवान ए बंदगान, दीवान ए बंदगान जो है उसने बनाया था और ये उसने कैदियों के लिए बनाया था। तो दीवान ए बंदगान मीन्स जो कैदी होंगे उनको किस तरह से रखा जाएगा वगैरह। और जो हज यात्रा थी वो राज्य के खर्चे पर चलेगी, ये किसने शुरुआत की थी? ये फिरोज़ तुगलक ने ही शुरू किया था। तो आप लोगों को बस आइडिया ये रखना है, अगर कहीं पे आपको सपोज कि आप लोगों को सारी चीज़ें याद नहीं है, लेकिन आपको अगर तुक्का करना है कि कहाँ पर मुझे आ, बिल्कुल यही लिखना है, तो मैं अगर सोचूंगा तो अगर कोई मॉडर्न कोई चीज़ आ गई, जैसे हम कहीं फ्री हॉस्पिटल हो गया, पीडब्ल्यूडी हो गया, एम्प्लॉयमेंट ऑफिस हो गया, ट्रांसलेशन हो गया, ठीक है, और जो इरिगेशन हो गया, ये सारी चीज़ें अगर मुझे टिक करना है तो मैं फ़िरोज़ तुगलक को ही करूँगा। तो बहुत अच्छे से इस चीज़ को आप लोग तैयार कर लेंगे। उसके बाद आता है तैमूर। तैमूर जो आया था, ध्यान दीजिए, तैमूर आया था तेरह सौ अट्ठानबे में, मीन्स थर्टीन नाइन्टी एट में।
उसने दोनों का, दोनों को ख़त्म कर दिया, दिल्ली सल्तनत को भी और तुगलक वंश को भी। तो तैमूर आ, आप लोगों को इसीलिए कई लोग मानते हैं कि जो तैमूर है इसने यहाँ पे काफ़ी सारे नुकसान किए थे। और उसने क्या किया कि खिज्र खां को, ध्यान दीजिए, खिज्र खां को दे के चला गया एक तरफ, और एक तरफ दे के चला गया दौलत खां को। क्योंकि जो तैमूर था, तैमूर बहुत ही आ, हम कहेंगे कि क्रूअल किस्म का इंसान था और उसे यहाँ पर शासन नहीं करना था, भारत में उसे रहना नहीं था, इसलिए उसे यहाँ से सिर्फ क्या करना था, धन दौलत उठा के जाना था। तो उसने तेरह सौ अट्ठानवे में, थर्टीन नाइन्टी एट में जब वो आया तो उसने क्या किया कि यहाँ पे जो अपने दो सूबेदार थे उनको रख के चला गया। तो दिल्ली का सुल्तान उसने किसको बनाया, दौलत खां को। ध्यान दीजिए, अगर आप कभी कंफ्यूज भी हो जाते हैं तो the the से हो जाएगा दौलत, ठीक है। तो जिसके पास दौलत है वो दिल्ली चला गया, आप इस तरह से याद कर लीजिए। तो दौलत खां को उसने क्या किया, दिल्ली का सुल्तान बना लिया। और लाहौर जो था आप लोगों का, वहाँ उसने खिज्र खां को रखा था। तो खिज्र खां ने क्या किया कि वो दौलत खां को उसने हरा दिया चौदह सौ तेरह में। या इधर को आप देखेंगे फोर्टीन थर्टीन, ठीक है। तो ये ईजी है आप लोगों को याद रखने के लिए। तो फोर्टीन थर्टीन में उसने दौलत खां को हरा दिया। अब उसमें क्या हुआ कि जैसे उसने इसको हराया तो दिल्ली का वो सुल्तान मीन्स अब खिज्र खां हो गया। और खिज्र खां ने अब क्या कर दिया, आगे जाके सैयद वंश बना दिया, जो कि 1450 तक रहा। अब इसमें इतने ही क्वेश्चंस आप लोगों के इंपॉर्टेंट होते हैं। उसके बाद आता आपका लोदी वंश। लोदी वंश में आप लोगों को इस तरह से आप लोगों को याद रखना है कि जो बहलोल लोदी था, ठीक है, बहलोल लोदी, बहलोल लोदी का जो पुत्र था वो था आपका निजाम खां। और निजाम खां जो था वो एक सुनार उसकी माँ थी, उसका नाम था जैबदा। अब इसे जूम कर सकते हैं, आप लोगों को ज़्यादा क्लियर दिखेगा बाद में। यहाँ पर कर लेते हैं इसे। थोड़ी सी यहाँ पे स्टोरी को आपको थोड़ा ध्यान से सुनना है कि जो बहलोल लोदी है वो फिफ्टी फोर्टीन फिफ्टी वन में है। उसका एक बेटा है, वो है आपका निज़ाम खां। और निज़ाम खां किसका बेटा है, जैबदा का। जैबदा क्या है, वो सुनार की, सुनार उसकी माँ थी, इसलिए उसको लोगों ने वहाँ पर क्या नहीं किया, सपोर्ट नहीं किया। तो बाद में वैसे उसने अपना नाम बदल दिया, पुत्र जो था उसका नाम सिकंदर लोदी हो गया। तो बहलोल लोदी के बाद कौन आया, सिकंदर लोदी। सिकंदर लोदी का जो पुराना नाम है वो निजाम खां है। और इसने कुछ काम किए थे, आ, वो है पहला तो उसने अन्न से कर हटा दिया, मीन्स जो जो भी करेगा उसे अन्न से कोई कर नहीं देना है, कोई टैक्स नहीं देना है, ठीक है, ग्रेन्स पे, अनाज पे। दूसरा है इसने एक गज ए सिकंदरी भी बनाया था। गज ए सिकंदरी मापने के लिए, कोई चीज़ मापने के लिए गज ए सिकंदरी इसने एक मापने के लिए चीज़ बनाई थी। उसके बाद उसने एक फरंगे सिकंदरी लिखा था।
फरंगी सिकंदरी है क्या? फरंगी सिकंदरी ट्रांसलेशन वर्क है आयुर्वेदिक ग्रंथ का। और आ, सिकंदर लोदी में आप लोगों को इतना ही याद रखना है। उसके बाद आ जाता है आपका इब्राहिम लोदी। इब्राहिम लोदी 1517 में, और यहाँ पर उसके बाद खतौली का युद्ध हुआ था। और खतौली का जो युद्ध है वो 1518 में हुआ था, 17 में आया था, 18 में उसका युद्ध हो गया था और महाराणा सांगा के साथ में उसका खतौली का युद्ध हुआ था। और फिर आ जाता है आपका लास्ट में 1526 में बाबर। तो यहाँ पर हमें पता है कि जो बाबर है उसने पानीपत के युद्ध में क्या कर लिया था, इब्राहिम लोदी को हरा दिया था। और फिर उसके बाद आ गया आपका मुगल वंश, जो कि हम बाद में पढ़ेंगे। इसके अलावा जो है आप लोगों को याद रखना है बहलोल लोदी का एक एक चीज़ आप लोगों को याद रखनी, एक वर्ड याद रखना है, जौनपुर। ठीक है, बस जौनपुर आप लोग याद रखिए। और जौनपुर जो बसाया था वो बहलोल लोदी ने बसाया था। इसको भारत का शिराज भी कहा जाता है, भारत का शिराज कहा जाता है। और ये आ, कहा जाता था। और उस टाइम पे क्या है कि ये उच्च शिक्षा का केंद्र था। और शेर शेरशाह सूरी जो था वो कहाँ जाता था स्कूल, वो जौनपुर में ही जाता था। तो आप क्या करेंगे कि शेरशाह सूरी को बना लीजिए और उसने स्कूल का क्या किया है, बैग पकड़ के रखा है अपने पास और वो जा रहा है स्कूल। और कहाँ जाएगा, जौनपुर जाएगा। ठीक है, और वहीं से वो अपनी उच्च शिक्षा ग्रहण करेगा। तो इस तरह से आप लोगों को याद रहेगा कि जौनपुर जा रहा है। कहाँ जा रहा है शेरशाह सूरी, वो जा रहा है जौनपुर। तो यहाँ तक हम लोगों ने एक स्टोरी की तरह सारी चीज़ों को वन बाय वन देख लिया है। आप लोगों को इसे बस पिक्चराइजेशन मेथड से ही क्या करना है, तैयार करना है। कुछ चीज़ें ऊपर रह गई हैं, उन चीज़ों को हमें याद करना है और वो आपकी लिस्ट है, इसलिए लिस्ट मैंने कहा है कि लिस्ट को उसी तरह से आप लोगों को याद करना है। तो चलिए यहाँ से स्थापत्य की बात करते हैं कि जो स्थापत्य हैं दिल्ली सल्तनत की जो इमारतें हैं, बाकी चीज़ें हम ऑलरेडी कर चुके हैं। तो ये है आपका गुलाम वंश की प्रमुख इमारतें, दिल्ली सल्तनत की इमारतें, गुलाम वंश की प्रमुख इमारतें। कुव्वत उल इस्लाम मस्जिद जो है वो कुतुबुद्दीन ऐबक ने बनाई थी, ये आपके दिल्ली में है। तो आप लोग देखेंगे कि ये सारी के सारे आप लोगों के दिल्ली में है। ठीक है, ये सारी इमारतें क्या हैं आप लोगों की, दिल्ली में है। अढ़ाई दिन का झोपड़ा हो गया, कुतुब मीनार हो गया आपका, सुल्तानगढ़ी हो गया, इल्तुतमिश का जो मकबरा है तो यहाँ पे आप लोगों को, और माइनुद्दीन चिश्ती की जो दरगाह है ये इल्तुतमिश ने बनाई थी। और ये तीनों आप लोगों की किसने बनाई है, ऐबक ने बनाई है। तो ये ईजी हैं आप लोगों की, इनको बस अगर आप लोगों को एक बार नाम याद हो जाए तो आप लोग क्या कर सकते हैं, कुतुबुद्दीन ऐबक से शुरू कर सकते हैं। ठीक है, इसलिए आप लोग अगर आपको इसको एक पिक्चराइजेशन की तरह याद रखना है तो आप लोग क्या कर सकते हैं, यहाँ पे एक अढ़ाई दिन का झोपड़ा बना दीजिए, ये आपका अढ़ाई दिन का झोपड़ा है। ऊपर एक क्या बना दीजिए, ये आपकी कुतुब मीनार है उसी के बगल में। और एक क्योंकि यहाँ पर रहना है उसे, तो एक उसने मस्जिद भी बना दी यहाँ साइड में, मस्जिद बना दीजिए, ठीक है। यहाँ पे आप लोगों का क्या है, ये ये उसने मस्जिद बना दी है। और यहाँ पे कौन खड़ा है, आप लोगों का ऐबक खड़ा है, ठीक है। इस मस्जिद के ऊपर कौन खड़ा है, ऐबक खड़ा है, कुतुबुद्दीन ऐबक खड़ा है। और इस तरफ अगली तरफ बना लीजिए आप लोग इल्तुतमिश को, ठीक है। और इल्तुतमिश ने क्या किया हुआ है, अपने पास कौन कौन सी चीज़ें, एक उसने अपना ही मकबरा बना दिया, ठीक है, ये उसने अपना मकबरा बना दिया है। और सुल्तानगढ़ी इल्तुतमिश से रिलेटेड है, और उसने माइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह भी बनाई है। तो ये तीन चीज़ें हैं। तो दोनों तरफ वो दोनों एक दूसरे को बता रहे हैं कि मैंने क्या बनाया है, मैंने क्या बनाया है, चिल्ला चिल्ला के, ठीक है। अब उसके बाद आ जाते हैं खिलजी काल की इमारतें। खिलजी ने, अलाउद्दीन खिलजी ने कौन कौन सी चीज़ें बनाई हैं। <clears throat> तो तीनों चीज़ें अलाउद्दीन खिलजी ने ही बनाई हैं। अलाई दरवाज़ा, मैंने कहा था आप लोगों को खिलजी को मलाई पसंद है तो अलाई आप लोगों को याद रखना है, या अलाउद्दीन आप लोग ध्यान रखेंगे तो अल्लाह से आप लोगों को अलाई अलाई दरवाज़ा याद रहेगा, ठीक है। उसके बाद आता है जमात खाने की मस्जिद और हज़ार खम्बा महल भी उसने बनवाया था। सारे के सारे कहाँ पर हैं आप लोगों के, दिल्ली में। तो ये कुछ ही चीज़ें हैं जो अलग होंगी, अदरवाइज़ सारी चीज़ें आप लोगों को दिल्ली में ही दिखेंगी। सारा झगड़ा जो था वो दिल्ली का ही था। उसके बाद आ जाता है गयासुद्दीन तुगलक, ठीक है। गयासुद्दीन तुगलक ने बनाई थी, गयासुद्दीन तुगलक का मकबरा, अपना मकबरा खुद ही बनाया था उसने, गयासुद्दीन तुगलक ने। ये दिल्ली में ही है, तुगलकाबाद, ठीक है। वो तुगलकाबाद भी दिल्ली में ही, दिल्ली का ही पार्ट है, विजय मंडल। लेकिन ये मोहम्मद बिन तुगलक का है, याद रखिए ये किसका है, मोहम्मद बिन तुगलक का का था। उसके बाद आता है नीचे जहाँ पनाह नगर बसाया था वो दिल्ली में ही है और आप लोगों को था, और मोहम्मद बिन तुगलक ने बनाया था। मोहम्मद बिन तुगलक के आपके पास दो तीन और हैं। आदिल शाह का किला बनाया था और निजामुद्दीन औलिया का मकबरा भी इसने बनाया था। उसके बाद आता है फिरोज शाह कोटला, ये दिल्ली में फिरोज शाह तुगलक का था, और फिरोज शाह तुगलक का मकबरा जो बनाया था वो भी फिरोज शाह तुगलक ने बनाया था। तो फिरोज शाह के याद करने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि फिरोज शाह वो अपना नाम खुद ही लिख लेता था, तो ये भी बढ़िया बात है। सभी लोग खुद का अपना खुद का नाम लिख के जाते तो हमें याद करने में आसानी होती। उसके बाद आता है जूना शाह। जूना शाह ने खान ए जहाँ तेलंगानी बनाया था, ठीक है। तो जूना जो है वो क्या क्या करता था, अपने बर्तन जो है तेल से धोया करता था। तो इस तरह से आप लोग याद रख सकते हैं कि अपना जो कौन था, जूना शाह था। तो अगर ये पूछा जाए आप लोगों को, क्योंकि बहुत ही हम कहें कि ये माइनर डिटेल है और यूजुअली कई बार जो पेपर होते हैं हमारे एग्ज़ाम में, जो हमें लगता है कि ये चीज़ बहुत टफ है, तो वो माइनर डिटेल से अगर कोई चीज़ आ जाती है तो वो टफ लगती है।
सैयद काल की इमारतें। अब सैयद काल में कौन कौन है आप लोगों के? मुबारक शाह सैयद का मकबरा, ये है आप लोगों का सिकंदर लोदी का। लोदी काल की जो इमारतें हैं उसमें आ जाता है सबसे पहले सिकंदर, सिकंदर लोदी। ऊपर भी आप लोगों का सिकंदर लोदी आप लोगों ने ये देखा है। तो यहाँ से बहलोल लोदी का जो मकबरा है वो दिल्ली में आप लोगों का सिकंदर लोदी ने बनवाया था। और सिकंदर लोदी का जो मकबरा बनाया है वो इब्राहिम लोदी ने बनाया है, ठीक है। और बड़े खां और छोटे खां का मकबरा ये सिकंदर लोदी का ही है। और मोठ की जो मस्जिद है ये पूछा जाता है, मोठ की जो मस्जिद है वो सिकंदर ने बनाई थी, सिकंदर लोदी ने, सिकंदर ने नहीं, ठीक है। तो बाकी की स्टोरी हम लोगों ने देख ली है। 711 से हमने पूरी स्टोरी, आप लोगों को क्या करना है, टाइमलाइन आप लोगों को पता होनी चाहिए कि हमने स्टोरी कहाँ से शुरू की थी, ठीक है। हमने स्टोरी शुरू की थी 711 से और 1526 तक हमने पूरी कहानी क्या की है इस, इस पूरे पीडीएफ में कंप्लीट कर ली है। और आप लोगों को ये जो स्टोरी है ये इसी तरीके से पूरी याद होनी चाहिए और इतनी, इतनी प्रैक्टिस हो जानी चाहिए सारी चीज़ों की कि कौन सी चीज़ें, जैसे फिरोज़ तुगलक मैं कहूँ तो उसने सारे जो मॉडर्न चीज़ें बनाई थी वो किसने की थी, फिरोज़ तुगलक ने की थी। बाकी चीज़ें आप लोगों को जैसे हम वो मोहम्मद बिन तुगलक था उसने कौन सी चीज़ें की थी, तो पिक्चराइजेशन हो जाना चाहिए माइंड में। तो परफेक्शन के साथ में इसे कीजिए। इस पीडीएफ को बनाने में बहुत मेहनत लगी है और आ, मैं चाहता हूं कि आप लोग इसे पूरा कंप्लीट करें बहुत अच्छे से इस चीज़ को। जिसने आज से पहले हिस्ट्री नहीं पढ़ी है उसका ये सल्तनत काल बहुत अच्छा हो जाना चाहिए इस पीडीएफ के बाद। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, see you.